आप मानेगे नहीं, जितने भी packed products हैं उसमें जीनो मोटो डलता है, उसका कारण है उसके chemicals को चुपाने के लिए, उसके chemicals का टेस्ट इतना बुरा है कि कोई भी उसको खाएगा नहीं जब आपकी body में phytonutrients कम हो जाते हैं, तो क्या-क्या दिक्कत आती है, heart problems, आपकी arteries के inside की damage होने लग जाती है, तीसरी चीज, kidney damage, तो चौथी चीज, eye damage, पांचमी चीज, brain damage, छटी चीज, nervous system की damage, तो यह सिरफ कुछ 6 main चीज़े हैं जिनको phytonutrients चाहिए ही चाहिए, और test करवाली जिगर, survey करवाली जिगर, 70-80% लड़कियों को hormones की problem आ गए है, PCOD, PCOS हो गया है, periods बहुत जल्दी आ गए है, इसका future में liability क्या है, वो conceive नहीं कर पाते हैं, उनके बच्चे पैदा ही करने की शमता चली जाती है, या उनको thyroid हो जाता है, लड़कों में यही चीज, उ जब वो शादी की लायक होते हैं, वो बच्चा पैदा करने की शमता ही में रख पाते हैं, नमस्कार दोस्तों, हम मेंसे बहुत से लोग रोजाना junk food खाते हैं, जिसे fast food भी कहते हैं, और हैरानी की बात यह है कि अब तो बच्चे भी अपने intake में बहुत सारा junk food लेते हैं, ज यह junk food खाने से हमारी सेहत में क्या नुकसान होता है, इसके जानकारी देंगे रविंदर सेंजी, जैसा आप जानते हैं, रविंदर सेंजी self-made health coach हैं, और सेहत के बारे में गहरी knowledge रखते हैं, यह आज हमें बताएंगे कि जो ज़्यादातर दीमारियां बढ़ रही हैं, उसम जंक फूड का क्या रोल है, तो चलिए शुरू करते हैं, टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगया आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, रविंदर जी नमस्कार, नमस्कार सर, रविंदर जी का सामिल है, जरा बतागी दरसकों को, जो आपने नाम लिए चीज़ों के, वो सारी जंक फूड की कैटागरी में आते हैं, उसमें वो भी चीज़े आती है जो पैकेट में मिलती हैं, जैसे चिप्स, भूझिया, नमकीन, आपने बोल दिया कुर-कुरे कैकेट, ऐसी चीज़ बोलते हैं, देखे जाते हैं, जंक फूड में बहुत ही लो या जिरो न्यूट्रिशन होता है, पहली चीज, यह वह बात हो गई, कि हमने पानी पिया, वह आरो का पानी था, बिल्कुल जिसको हम बोलते हैं, खाली, खोका पानी, वह हमारे शिरीज में से सॉल्स लेके चला जा हैं, वह कम हो जाएंगे, लिखे एक फूड है, जो उसको हिलाएगा नहीं, अगर बढ़ाएगा भी नहीं, तो खटाएगा भी नहीं, एक जंक फूड ऐसा है, जो उसके लेवल को गेर देगा, तो उससे क्या होगा, आपकी बॉड़ी में डेफिशेंसी होगी, तो उससे एफिशेंसी से क्या होगा, बीमारी का दर्वाजा खुल गया, अब कोई भी वाइरस, डेक्टीरिया, ऐलर्जिक चीजें अंदर आके घर कर सकती है, क्योंकि उसको लड़ने वाली चीज, जो न्यूट्रिशन है, वो है नहीं, तो इस सबसे पहली चीज है जैसे हम पीजा, बर्गर, हॉट डॉग जो बोलते हैं, तो ये सब चीजें कैसे फिर नुक्षान करती हैं? किया जाता है, और पीछ में डाली जाती है चीनी, ये तीन चीजें, काफी चीजों में चीनी डाली जाती है, नॉट ऑन द सेधी चीनी के नाम से, डिफरेंट वेज अफ चीनी, जैसे के अजीनो मोटो, आप मानेंगे नहीं, जितने भी पैक्ट प्रड़क्ट्स हैं, उसमे केमिकल्स को चुपाने के लिए, उसके केमिकल्स का टेस्ट इतना बुरा है, कि कोई भी उसको खाएगा नहीं, तो उसको चुपाने के लिए, उसमें अजीनो मोटो डाला जाता है, जिसको मोनो सोडियम ग्लुकोनिट बोला जाता है, वो एक चीनी का सिंथैटिक वर्जन है इंडिया में उसे चाइनीज नमक के नाम से जाना जाता है वो इतना ज्यादा शरीर के लिए खराब प्रोड़क्ट है वो हमारे बॉड़ी में से पहली चीज ब्लड शुगर को दो तीन गुना बढ़ा देता है दूसरी चीज वो हमारे ब्लड प्रेशर को शूट कर देता है तभी लोग जो बाहर खाना खाके आते हैं वो रात को चादर भी नहीं ले पाते उनको बार-बार प्यास लगती है मूँ सुखता है वो अजीनो मोटो का रियक्शन है और जितने packed foods हैं जितना Chinese खाना है उसमें अजीनो मोटो पढ़ता ही पढ़ता है क्योंकि वो क्या है वो preservative भी है वो taste enhancer भी है और वो छुपा लेता है बुरे taste को तो पहली चीज मैदा दूसरा गंदा तेल जो हमारा श्रीर हजम नहीं कर पसकता जिसको हम वो basically hydrogenated vegetable oil है तीसरे मेंबर पर चीनी और अजीनो मोटो ये तीन चार चीजों को combination ऐसा combination है हमारा श्रीर इसको पचाने के लायक नहीं है तो उससे side effect होता है आंत्रों में वो फस जाता है और आंत्रों में बरीक बरीक छेद हो जाते हैं उससे हमें जिससे leaky gut बोला जाता है तो preservative हैं वो भी नुक्सान करते हैं ऐसे में यह हजम तो होते ही नहीं है side effect क्या करते हैं बॉड़ी के लोगों को उसकी प्रिभाशा पता होने चाहिए phytonutrients एक तो अकेले nutrients होते है phytonutrients हैं जो हमें plant से मिलता है plant-based चीजों से मिलता है junk food में कोई भी phytonutrients नहीं है त तो जो phytonutrients हैं वो anti-oxidants बनाके शरीर के अंदर जंग लगने से उसको रोक देते हैं जब आपकी बॉड़ी में phytonutrients कम हो जाते हैं तो क्या-क्या दिक्कत आती है heart problems आपकी arteries के inside की damage होने लग जाती है तीसरी चीज kidney damage तो चौथी चीज eye damage पांचमी चीज brain damage छटी हैं जिनको phytonutrients चाहिए ही चाहिए तो junk food क्योंकि उसमें कोई भी phytonutrients नहीं है वो उल्टा जो बॉड़ी में phytonutrients हैं भी उसको भी कम कर देता है देखे एक बंदे ने खाना था सलाब या सबजी अगर उसने उसमें से उसको phytonutrients मिलने थे मगर उसने क्या खाया junk food junk food उसके जो phytonutrients थे उसमें तो ही नहीं है और जो श्रीज में है उसको भी कम कर देगा तो वह बहुत गहरी मार करता है और इसके side effects आगे जाके fatty liver और obesity, eyes problems, heart problems, kidney problems, खून साफ ना हो पाना, को जागती है लेट तो उसको खाना बनाने के लिए ममी डैडी सो रहे है क्योंकि ममी डैडी सुबह काम पर जाते हैं तो उसके लिए क्या विपकल्प बचा वो एक नूडल का पैकर लेती है जो दो तीन मिनिट में बच जाता है उसमें मैदा है रिफाइंड बहुत ज़्यादा और MSC और चीनी तो वो यह खा के लेट नाइट जिस वक्त उसको बॉड़ी पचाने के लिए तियार नहीं सोती है और आज आज आप टेस्ट करवाली जिएगा सर्वे करवाली जिएगा 70-80% लड़कियों को हॉर्मोन की प्रॉब्लम आ जाते हैं जो कैंसर तक पहुंच जाते हैं लड़कों में यही चीज उनका स्परम काउंट गेर रही है तो जब वो शादी की लाइक होते हैं वो बच्चा पैदा करने की शंता ही नहीं रख पाते और इसी से कोलन में जिसको आंतिना बोलेंगे उसमें अलसर हो जाते हैं फि जो के कारण है तो यह सब समझ्चा है फास्ट फूड जंक फूड खाने के कारण हो रही है अब इसके विकल्प की बात करते हैं कि यह प्राब्लम हो गई सोलूशन क्या है कुदीब बहुत सिंपल सी बात है बच्चा एक स्लेट है जो माबाप लिखते हैं बच्चा वो फॉ सलाद में सारी नूट्रिशन और फाइटो नूट्रियंट्स दोनों है यह दो चीजे अगर वो खुद खा रहे हैं बच्चा देखेगा उसके सामने अच्छा एक्जम्पल सेट करना है घर में हर रोज सलाद आए स्टेबल पर खाने से पहले सलाद खाना ही खाना है उसके उ आटे की बात करें जैसे हमने बात की कि ज्यादा तर में मैदा यूज होता है यह आटा या चावल में इंग्रीडियंट है तो वह उसमें क्या ध्यान रखें क्योंकि आटा अगर खाना है तो फिर क्या विकल्प देखे ऐसा है सीरीज अफ तिंग्स है एक बहुत गलत है एक बिल्कुल गलत नहीं है आटा बिल्कुल गलत में नहीं आता बीच में आता है क्योंकि आटे में क्या हो गया है इतने सालों से आटे को राउंड अप का कैमिकल पड़ता है और उपर से तीन चार चीज़े ऐसी बढ़ती है जो आटे के ताने बाने को खराब कर चुकी है डा पंदरा साल पहले हमने वीट अलर्जी का नाम नहीं सुना था अब आज 20% से भी ज्यादा केस वीट अलर्जी के हैं क्यों वीट खराब नहीं होई वीट को डाल डाल के केमिकल खराब कर लिया और उपर से आते को क्या करते हैं अगर आता मिलता है उसमें ब्रायन जो फाइबर इसके स्तान पर आपको हरी सबजियां, सलाद, मोटा नाज, मिक्स नाज, खाना है, फल फ्रूट खाने हैं अच्छी क्वालिटी के जिसमें कैमिकल ना हो इसलिए हमारी मुहीम है शुद फार्म के माद्यम से कि कैमिकल फ्री शुद चीजें आपको एक प्लैटफॉर्म पर म रविंदर जी से बात कर सकते हैं, सेल्फ मेड हेल्थ कोच हैं और लोगों को सेहत के लिए जागरू कर रहे हैं, इसी कड़ी में हमने इनके पहले भी कुछ वीडियो दिखाये थे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं, जुड़े रहे है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेर जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले